Hello students, welcome to my YouTube channel Art Srijan classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, सराय बनाने की प्रथा किसने सर्वप्रथम शुरू की? फर्स्ट ऑप्शन है अकबर, सेकेंड ऑप्शन है हुमायूं, थर्ड ऑप्शन है शेर शाह, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो सराय बनाने की प्रथा सर्वप्रथम शेर शाह सूरी ने शुरू करी थी, ठीक है। यहाँ थर्ड ऑप्शन शेर शाह सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकला को समझने में सर्वाधिक कुशल शासक था। फर्स्ट ऑप्शन है हुमायूं, सेकेंड ऑप्शन है अकबर, थर्ड ऑप्शन है जहांगीर, फोर्थ ऑप्शन है शाहजहां। तो चित्रकला को समझने में सर्वाधिक कुशल शासक जहांगीर था, ठीक है। यहाँ थर्ड ऑप्शन जहांगीर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजपूत पेंटिंग ग्रंथ कब प्रकाशित हुआ? फर्स्ट ऑप्शन है 1916, सेकेंड ऑप्शन है 1918, थर्ड ऑप्शन है 1919, फोर्थ ऑप्शन है 1921। तो राजपूत पेंटिंग ग्रंथ 1916 में प्रकाशित हुआ, ठीक है। और ये किसकी पुस्तक है? तो आनंद कुमार स्वामी की पुस्तक है राजपूत पेंटिंग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रावी व सतलज नदियों के बीच का प्रदेश क्या कहलाता था? फर्स्ट ऑप्शन है खाड़ी, सेकेंड ऑप्शन है सागर, थर्ड ऑप्शन है त्रिगर्त, फोर्थ ऑप्शन है महासागर। तो रावी व सतलज नदियों के बीच का प्रदेश त्रिगर्त कहलाता था। यहाँ थर्ड ऑप्शन त्रिगर्त सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिकंदर की मुखाकृति किस शैली में बनी है? फर्स्ट ऑप्शन है कुल्लू, सेकेंड ऑप्शन है चंबा, थर्ड ऑप्शन है बसोहली, फोर्थ ऑप्शन है कांगड़ा। तो सिकंदर की मुखाकृति कांगड़ा शैली में बनी है, ठीक है। यहाँ कांगड़ा सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिरण का पीछा करते हुए भैंसा किस गुफा का चित्र है? फर्स्ट ऑप्शन है मिर्जापुर, सेकेंड ऑप्शन है पहाड़गढ़, थर्ड ऑप्शन है भीमबेटका, फोर्थ ऑप्शन है पंचमढ़ी। तो हिरण का पीछा करते हुए भैंसा भीमबेटका की गुफा का चित्र है, ठीक है। यहाँ भीमबेटका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब्दुल रहमान चुगताई संबंधित थे। फर्स्ट ऑप्शन है मुगल शैली, सेकेंड ऑप्शन है चोलामंडल, थर्ड ऑप्शन है बंगाल शैली, फोर्थ ऑप्शन है पहाड़ी शैली।
अब्दुल रहमान चुगताई का संबंध है बंगाल शैली से, ठीक है, ये बंगाल शैली के कलाकार हैं। देखिए, इनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर पाकिस्तान में हुआ था, ठीक है, और इन्हें रंगों का सम्राट कहा जाता है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आता है ना कि रंगों का सम्राट किसे कहा जाता है, तो अब्दुल रहमान चुगताई को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पोथी चित्र के महत्वपूर्ण सचित्र ग्रंथों में निम्न में कौन नहीं है? ठीक है, यहाँ नहीं है पूछ रहा है। फर्स्ट ऑप्शन है ऋतु वर्णन, सेकेंड ऑप्शन है गणेश जननी, थर्ड ऑप्शन है बारह मासा, फोर्थ ऑप्शन है राग रागिनी। तो पोथी चित्र के महत्वपूर्ण सचित्र ग्रंथों में गणेश जननी नहीं है, ठीक है, यहाँ गणेश जननी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाएं किस काल की हैं? फर्स्ट ऑप्शन है गुप्त काल, सेकेंड ऑप्शन है शुंग काल, थर्ड ऑप्शन है कुषाण काल, फोर्थ ऑप्शन है मौर्य काल। तो उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाएं शुंग काल की हैं, ठीक है। और ये गुफाएं कहाँ हैं? तो उड़ीसा में भुवनेश्वर में ये गुफाएं हैं, ठीक है। और उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाएं किस धर्म से संबंधित है? तो जैन धर्म से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुंबई लोकल ट्रेन का चित्रण किसने बनाया? फर्स्ट ऑप्शन है अकबर पदमसी, सेकेंड ऑप्शन है राम कुमार, थर्ड ऑप्शन है सुधीर पटवर्धन, फोर्थ ऑप्शन है Ganesh Pyne. Mumbai local train का चित्रण किसने किया है? सुधीर पटवर्धन ने किया है, ठीक है। इनका जन्म उन्नीस सौ उनचास में पुणे महाराष्ट्र में हुआ था, ठीक है। और ये रेडियोलॉजिस्ट कलाकार के रूप में प्रसिद्ध है, ठीक है। ये रेडियोलॉजिस्ट कलाकार के रूप में प्रसिद्ध है और ये मुख्य रूप से आकृति मूलक कलाकार हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मधुबनी किस राज्य की लोक कला है? तो मधुबनी बिहार राज्य की लोक कला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा मुस्लिम शासक है जिसने हिंदू देवी देवताओं वाले सिक्के चलवाए? फर्स्ट ऑप्शन है मोहम्मद गोरी, सेकेंड ऑप्शन है महमूद गजनवी, थर्ड ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, फोर्थ ऑप्शन है बाबर। तो किस मुगल शासक ने हिंदू देवी देवताओं वाले सिक्के चलवाए थे? तो मोहम्मद गौरी ने चलाए थे, ठीक है। यहाँ मोहम्मद गौरी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने रविंद्रनाथ टैगोर की पुस्तक सहज पथ का चित्रण बनाया? ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन है नंदलाल बोस, सेकेंड ऑप्शन है गगनेंद्र नाथ, थर्ड ऑप्शन है अवनींद्र नाथ, फोर्थ ऑप्शन है असित कुमार हलदार। तो रविंद्रनाथ टैगोर की पुस्तक सहज पत्र का चित्र बनाया था नंदलाल बोस ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संथाल फैमिली मूर्ति का मूर्तिकार कौन था? तो संथाल फैमिली मूर्ति के मूर्तिकार हैं राम किंकर बैज, ठीक है। इन्हें आधुनिक भारतीय मूर्तिकला का पिता भी कहा जाता है। इनका जन्म 1906 ईस्वी में पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा के जुगीपारा में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिरका शब्द किस चित्रण परंपरा में प्रयुक्त हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन है जयपुर शैली, सेकेंड ऑप्शन है मुगल शैली, थर्ड ऑप्शन है पटना शैली, फोर्थ ऑप्शन है बसोली शैली। तो फिरका शब्द का चित्रण हुआ है पटना शैली में, ठीक है। किस चित्रण परंपरा में प्रयुक्त हुआ है फिरका शब्द? तो पटना यानी कि कंपनी शैली में, ठीक है। कंपनी शैली का जन्म 18वीं शती ईस्वी में मुगल और यूरोपीय शैली के मिश्रण से माना जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बंगाल की लोक कला गगनेंद्र नाथ टैगोर की चित्रकला कैसी दिखाई देती है? फर्स्ट ऑप्शन है घनवादी, सेकेंड ऑप्शन है जंगलवादी, थर्ड ऑप्शन है भविष्यवादी, फोर्थ ऑप्शन है कोई नहीं। तो बंगाल की लोक कला गगनेंद्र नाथ टैगोर की चित्रकला घनवादी दिखाई देती है, ठीक है। घनवादी यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुल्तानगंज से प्राप्त गुप्तकालीन बुद्ध प्रतिमा की भाव भंगिमा है। फर्स्ट ऑप्शन है ध्यान मुद्रा, सेकेंड ऑप्शन है अभय मुद्रा, थर्ड ऑप्शन है वितर्क मुद्रा, फोर्थ ऑप्शन है धर्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा। तो सुल्तानगंज से प्राप्त गुप्तकालीन बुद्ध प्रतिमा की भाव भंगिमा अभय मुद्रा में है, ठीक है। यहाँ अभय मुद्रा सही हो जाएगा। ये प्रतिमा बिहार के भागलपुर जिले के सुल्तानगंज से प्राप्त हुई है, ठीक है। और ये प्रतिमा किस धातु की बनी है? तो कांस्य में ये प्रतिमा बनी हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाट्य शास्त्र में कितने प्रकार के रसों का उल्लेख किया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है सात, सेकेंड ऑप्शन है आठ, थर्ड ऑप्शन है नौ, फोर्थ ऑप्शन है दस। तो नाट्य शास्त्र में आठ रसों का उल्लेख किया गया है, ठीक है। और नाट्य शास्त्र के रचयिता भरत मुनि हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रसिद्ध चित्र जमीन का कलाकार कौन है? फर्स्ट ऑप्शन है असित कुमार हलदार, सेकेंड ऑप्शन है राजा रवि वर्मा, थर्ड ऑप्शन है M F Husain, fourth option है के सी एस पणिक्कर। तो जमीन का चित्रकार है एम एफ हुसैन, मकबूल फिदा हुसैन, ठीक है। ये प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के कलाकार हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली घाट के चित्र किस चित्रकार की प्रेरणा बने? फर्स्ट ऑप्शन है यामिनी राय, सेकेंड ऑप्शन है V S Gaitonde, third option है R N Tagore, fourth option है अमृता शेरगिल। तो काली घाट के चित्र यामिनी रंजन राय की प्रेरणा बनी थी, ठीक है। इनका जन्म अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा के बेलियातोरे में हुआ था, ठीक है। और यह मुख्य रूप से लोक कलाकार के रूप में प्रसिद्ध रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में कलर विस्कोसिटी को प्रचलित किया। फर्स्ट ऑप्शन है अनुपम सूद, सेकेंड ऑप्शन है सनतकर, थर्ड ऑप्शन है कृष्णा रेड्डी, फोर्थ ऑप्शन है जगमोहन चोपड़ा। भारत में कलर विस्कोसिटी, जिसे वर्ण श्यानता या बहुरंगी छापा भी कहते हैं, इसका प्रारंभ किसने किया था? कृष्णा रेड्डी ने किया था, ठीक है। यहाँ कृष्णा रेड्डी सही हो जाएगा। इनका जन्म 1925 ईस्वी में हैदराबाद में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय कला में वेदीबंध शब्द निम्न में से किससे संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है मूर्ति कला, सेकेंड ऑप्शन है संगीत, थर्ड ऑप्शन है नृत्य, फोर्थ ऑप्शन है मंदिर स्थापत्य। तो भारतीय कला में वेदीबंध शब्द मंदिर स्थापत्य से संबंधित है, ठीक है। यहाँ फोर्थ ऑप्शन मंदिर स्थापत्य सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पटुआ चित्र कहाँ से संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है मधुबनी, सेकेंड ऑप्शन है कोटा, थर्ड ऑप्शन है कालीघाट, फोर्थ ऑप्शन है लाल घाट। तो पटुआ चित्र कहाँ से संबंधित है? कालीघाट से संबंधित है, ठीक है। कालीघाट से प्रभावित कलाकार कौन थे? तो यामिनी रंजन राय थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थानी शैली की कौन सी शैली में शिकार विषय पर आधिक्य में चित्रण हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन है जयपुर शैली, सेकेंड ऑप्शन है कोटा शैली, थर्ड ऑप्शन है किशनगढ़ शैली, फोर्थ ऑप्शन है कांगड़ा शैली। तो राजस्थानी शैली की कौन सी शैली में शिकार विषय पर अधिक से अधिक चित्रण हुआ है? कोटा शैली पर हुआ है, ठीक है। यहाँ सेकेंड ऑप्शन कोटा शैली सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। के एच आरा किस कला युग के कलाकार थे? फर्स्ट ऑप्शन है कोलकाता ग्रुप, सेकेंड ऑप्शन है progressive artist group, third option है मुंबई ग्रुप, फोर्थ ऑप्शन है दिल्ली शिल्पी चक्र।
तो के एच आरा का संबंध है प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप से, ठीक है। इनका पूरा नाम कृष्ण हवला जी आरा है, ठीक है। इनका जन्म 1914 ईस्वी में बोलाराम आंध्र प्रदेश में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बसौली पेंटिंग किसने लिखी? फर्स्ट ऑप्शन है मोती चंद, सेकेंड ऑप्शन है M S Randhawa, third option है मनोहर कौल, फोर्थ ऑप्शन है आनंद कुमार स्वामी। तो बसौली पेंटिंग किसने लिखी है? एम एस रंधावा ने लिखी है। यहाँ एम एस रंधावा सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र के के हेब्बर द्वारा चित्रित है? फर्स्ट ऑप्शन है शिव मुखाकृति, सेकेंड ऑप्शन है मदर टेरेसा, थर्ड ऑप्शन है मुर्गे की लड़ाई, फोर्थ ऑप्शन है ब्लूमिंग राधिका। के के हेब्बर का चित्र है मुर्गे की लड़ाई, ठीक है, मुर्गे की लड़ाई यहाँ सही हो जाएगा। इनका पूरा नाम क्या है? तो इनका पूरा नाम कुट्टिंगेरी कृष्ण हेब्बर है। इनका जन्म 1911 ईस्वी में कुट्टिंगेरी कर्नाटक में हुआ था, ठीक है। और इन्हें बॉम्बे ग्रुप का नेता भी कहा जाता है। के के हेब्बर को बॉम्बे ग्रुप का नेता कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1844 में सर्वप्रथम किस कलाकार ने अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की? फर्स्ट ऑप्शन है रॉबर्ट गिल, सेकेंड ऑप्शन है अजीत घोष, थर्ड ऑप्शन है अवनींद्र नाथ, फोर्थ ऑप्शन है पर्सी ब्राउन। तो 1844 में सर्वप्रथम अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां रॉबर्ट गिल ने तैयार करी थी, ठीक है, यहाँ रॉबर्ट गिल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्यकालीन सारनाथ की बुद्ध प्रतिमा किस पत्थर से निर्मित है? फर्स्ट ऑप्शन है चुनार बलुआ पत्थर, सेकेंड ऑप्शन है ग्रेनाइट, थर्ड ऑप्शन है चूना पत्थर, फोर्थ ऑप्शन है संगमरमर। तो मौर्यकालीन सारनाथ की बुद्ध प्रतिमा चुनार बलुआ पत्थर से निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी चित्र शैली का विकास काल है। फर्स्ट ऑप्शन है सत्रहवीं शताब्दी, सेकेंड ऑप्शन है अठारहवीं सदी, थर्ड ऑप्शन है उन्नीसवीं सदी, फोर्थ ऑप्शन है बीसवीं सदी। कंपनी चित्रशैली का विकास काल है उन्नीसवीं सदी, ठीक है, यहाँ थर्ड ऑप्शन उन्नीसवीं सदी सही हो जाएगा। आज इतने ही क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्लास में और क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.